फ्रेंड्स, अपराजिता यानी विष्णुकांता, ये फ्लावर बहुत ही खूबसूरत फूल होता है और अपने गार्डन में ये दो तरह का है। इसके और भी वैरायटीज़ आते हैं जैसे रेड कलर में, लेकिन अभी मुझे रेड कलर वाला नहीं मिल पाया है। और ये अपराजिता के धार्मिक और आयुर्वेदिक गुण बहुत ज़्यादा हैं। धार्मिक दृष्टि से ये भगवान विष्णु को अत्यंत प्रिय है, इसलिए इसको विष्णुकांता भी कहा जाता है मित्रों। और भगवान शंकर को भी सफ़ेद अपराजिता और नीला अपराजिता, ये दोनों तरह का अपराजिता चढ़ाया जाता है। और एक ये लाल वाला आप लोग देख रहे हैं, मैं इसकी तलाश में हूँ और इसके बीज मुझे मिल जाते हैं तो मैं इसको ज़रूर लगाऊंगा। और ये नीला वाला जो अपराजिता होता है फ्रेंड्स, इसका <clears throat> आयुर्वेदिक गुण तो बहुत ज़्यादा है। और इस कहा ये कहा जाता है कि इसकी चाय जो है बहुत ही लाजवाब होती है और आयुर्वेदिक गुणों से भरपूर होती है। तो चलिए आज चलते हैं। ये देखिए एक पौधा है जिसको मैंने बीज से लगाया था फ्रेंड्स, और इसको मैं आज गमले में लगाने जा रहा हूँ। तो मैं आपको पूरा प्रोसेस स्टेप बाय स्टेप समझाता जाऊंगा। ये देखिए मैंने एक गमला ले लिया है। गमला आप प्लास्टिक का या मिट्टी का कोई भी ले सकते हैं। और मेरे पास ये एक्चुअल में जो मिट्टी वाले जितने भी गमले थे वो सब भरे पड़े हैं, ये प्लास्टिक वाला मुझे मिल गया, तो डिमॉन्स्ट्रेशन के लिए मैंने इसको ले लिया है। और देखिए मैं <clears throat> मिट्टी में, ये मिट्टी जो है रेतीली मिट्टी है दोस्तों, और इसमें ह्यूमस काफ़ी ज़्यादा है, यानी लगभग 40% तो इसमें पुराना गोबर है। और ये देखिए मैं क्या मिला रहा हूँ, कोको पीट की जगह पर ये जानवरों को खिलाया जाने वाला जो हस्क होता है, कैटल हस्क, उसको मैं मिला रहा हूँ। और फ्रेंड्स ये कोको पीट का काम करेगा, यानी बहुत ज़बरदस्त ये मिट्टी की स्ट्रेंथ को बहुत तेज़ी से बढ़ा देता है। और ये देखिए नीचे एक होल है, इस होल पर मैं एक ईंट की टिकड़ी रख दे रहा हूँ। ऐसा इसलिए क्योंकि जिससे कि वाटर लॉगिंग न हो और वो जो उसका जो होल है वो मिट्टी से भर न जाए, तो इसीलिए मैं वहाँ पर एक ईंट की टिकड़ी लगा करके और ये मिट्टी को बिछा दे रहा हूँ। तो ये मिट्टी देखिए, ये जो मिट्टी जो सॉइल मैंने तैयार की है, इसको अच्छी तरह से आप लोग समझ लें। और ये देखिए मैंने इसको प्लांट को कप से धीरे से बाहर निकाल लेना है। ये देखिए निकल आया है फ्रेंड्स। इसके इसको बटरफ्लाई पी प्लांट भी कहते हैं। पी प्लांट इसलिए कहते हैं कि इसमें बिल्कुल मटर की तरह इसमें छीमियाँ होती हैं और अगर आपके गमले पौधे में बहुत ज़्यादा छीमियाँ हो रही हैं तो उनको निकाल देना चाहिए, वरना flowers कम हो जाते हैं। और दोस्तों इसकी मिट्टी आप एसिडिक रखें तो बीच बीच में डाइल्यूट करके लगभग 50 एम एल छाछ यानी मट्ठे का पानी जो होता है वह आप इसमें मिला दिया करें। तो फ्रेंड्स ये देखिए मैंने plants को किस तरह से स्टेबल कर दिया है और यहाँ इसमें आप लोग देखिए इसको अच्छी तरह से मैं इसमें फिक्स कर दे रहा हूँ। तो जैसा मैं बता रहा था कि इसकी मिट्टी आप एसिडिक रखें तो इसके लिए क्या करें कि थोड़ा सा छाछ डाइल्यूट करके यानी मट्ठा पानी में डाइल्यूट करके लगभग पचास एम एल तक इसमें हर महीने डाल दिया करें। और अगर फर्टिलाइज़र की बात की जाए तो इसमें पुराना गोबर, वर्मी कंपोस्ट, आप ये दो चीज़ें डाल सकते हैं। और अगर केमिकल फर्टिलाइज़र डालना हो तो डीएपी के बस तीन चार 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 पाँच दाने जो है उसको बिल्कुल किनारे किनारे आप मिट्टी में दबा दें और ये बहुत ज़्यादा न डालें, महीने में बस एक बार डाल दें इसको और आपके पौधों में अच्छी खासी ग्रोथ होगी। हाँ, अगर केले का लिक्विड फर्टिलाइज़र आप बना सकें तो उसको ज़रूर डाल दें, क्योंकि केले का लिक्विड फर्टिलाइज़र फ्रेंड्स बहुत ही काम करता है। और इसके साथ ही साथ जो गोबर है, पुराना गोबर अगर आपके पास हो या गोबर की कंडी का भी लिक्विड फर्टिलाइज़र अगर आप बना सकें तो उसको भी डालें। इन सब चीज़ों यानी ये organic फर्टिलाइज़र हैं दोस्तों, ये अपने घर में तैयार हो जाते हैं, तो इनको डालने से जो है पौधों को कोई भी नुकसान नहीं होता है। तो फ्रेंड्स ये देखिए मैंने पौधे को लगा करके इसको वाटरिंग कर दिया है। और वाटरिंग जब भी करें तो फुहार के माध्यम से करें। और ये देखिए ये लगभग दस दिन के बाद का अपडेट है, दस क्या एक हफ्ते के बाद का ही अपडेट है ये। अभी सात दिन पहले ही इसको लगाया था, तो ये इतना बड़ा हो गया है फ्रेंड्स। और अब ये फ्लावरिंग के लिए तैयार हो चुका है। इसमें और भी मिट्टी मैंने धीरे धीरे करके मिला दिया है। शुरू में कम मिट्टी मिलाया था, उसके बाद पूरा गमले को बस ऊपर से दो इंच छोड़ करके पूरी मिट्टी से भर दिया है। और जैसा कि मैंने बताया कि इसमें बीच बीच में आप पुराना गोबर खाद, आजकल बरसात का समय चल रहा है तो जो गोबर की खाद है वो सही कंडीशन में नहीं मिल रही है, तो बरसात में खाद वैसे डालना भी नहीं चाहिए क्योंकि बरसात का पानी अपने आप में बेस्ट फर्टिलाइज़र है। और दोस्तों ये देखिए एक स्टिक को मैंने इस तरह से लगा दिया है जिससे कि इसकी जो लतर है यानी इसकी जो बेल है, अपराजिता एक बेल होती है दोस्तों, तो इसकी बेल जो है स्टिक के सहारे ऊपर की तरफ चढ़े, ये देखिए। तो फ्रेंड्स वीडियो अगर आपको अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक और शेयर करें और मेरे चैनल को subscribe करें। Thanks for watching.